हेलो गाइज, वेलकम बैक टो रैंबलिंग बाउंडरीज तो अभी हम पट्री पे आयो थे फोटो खीचने के लिए यह हमारा मित और यह मनोज है जो हमारे पीछे काम करता रहता है हमारे फोटो खीचता रहता है क्या है मैंने अमेज आन पर अपना इसका ट्राइपोड बंग वाथा गोपरो का अभी आपको उसको दिखाते है अन बॉक्सिंग करते उस डेसी तुपटा पोन लेका यह है ट्राइपोड मंद ओगया स्ट्रैंड मिनी चलता ही है उसके लिए थिए इसके अंदर मिलता है हमें एक यह हाथ में ताकि गिरेना गोप्रो ऐसे टांगने के लिए और मिलता है हमें इसका टाइट करने के लिए स्क्र्यू और यह है आपका थ्री वे माउंट यह है यही तुम्हें मांग रहा था अब तब जो पीछे वाला मुवमेंट है वो पूरा कैप्चर हो जाए है ना यह बेनफिट देगा में आगे आने वाले वीडियोस में और हाँ इसका यह ट्राइपॉट है यहां से निकलता है यह इसका एडवन्टेज है अब इस पर लगा के दिखाता हूं मैं यह है अपना अब मैंने फिट नहीं किया था अब इसको फिट करके देखते हैं इस पर वैसे मेरे पास यह था ट्राइपॉट यह भी अच्छा है मतलब अगर आपने ब्लॉगिंग करनी है तो ऐसे पकड़ना पड़ता था इसको यह है इसमें थोड़ा बड़ा रहेगा हमारे लिए यह कहाता है ऐसे राउंड बगयार हो जाता है कहीं भी टांग नहों तो इससे टांग सितके वाफ इसका पैनेफिट देखेंगे अभी कि यह ऐसे इसको टाइट कर लो इसे काफे जादा पीछे वाला व्यू कैप्चर हो जाएगा और यह वाली चीज जो इसको फोल्ड करके डारेट इसके अंदर ही डाल जाता है इसका यहां से टाइट कर लो अपने हिसाब से जैसे मर्जी मोड में वैसे मोड के अपने लिए और यह ग्रिप बहुत अच्छा है कमफडेवल है इसको यहां तैक कर दो ताक नीचे भी नहीं गिरेगा दूल है और यहां पर सुच है इसको दबाया और फोल्ड और इसको प्रॉपर अपना सेटल कर लिया फेसे पैक करने के लिए इसकी जगह पर यह डाल दिया और इसकी यह थी क्या था पुल्ली यह पुल्ली यह पुल्ली डाल दी मुझे तो अच्छा लग रहा है ठीक है और यह मुझे वैसे पड़ा है 600 रुपे का पड़ा मुझे बस 600 रुपे का फिलिपकाट से लिए मैं तो गाजींसी के साथ हमारा अन्बॉक्सिंग खतम होती है मलते है नेक्स्ट वीडियो के